हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका study with HP Swami official YouTube channel पर। फ्रेंड्स, बात करते हैं यूट्यूब की जो भर्तियां चल रही है राजस्थान में। राजस्थान में जो कोरोना संक्रमण की जो लहर चल रही है, ये जो सेकंड लहर है, उसको कंट्रोल में लेने के लिए या जो थर्ड लहर जो आने वाली है उसको कंट्रोल में लेने के लिए राजस्थान गवर्नमेंट ने जो यूट्यूब के माध्यम से जो भर्तियां की जो प्रोसेस चालू की है, यूटीबी यानी अर्जेंट टेम्परेरी बेस, इसके हिसाब से भर्तियां की, उसमें राजस्थान में अलग अलग ज़िलों पे भर्तियों का जो है विवरण गवर्नमेंट में दिया है। कुछ ज़िलों में भर्तियां हो चुकी है, कुछ में होनी है या कुछ में जो है प्रोसेस अभी चल रही है या होनी बाकी है। तो वैसे ही आज बात करते हैं उदयपुर की। उधर उदयपुर में जो राजस्थान गवर्नमेंट के अंदर जो महाविद्यालय है, रविंद्रनाथ टैगोर आयुर्विज्ञान महाविद्यालय, तो उदयपुर में उस महाविद्यालय का जो प्राचार्य कार्यालय, उन्होंने एक भर्ती जारी की है जिसका आपको आवेदन पत्र जो होता है वो आपको ऑफलाइन इसमें करना है। आवेदन पत्र का इन्होंने फॉर्मेट दिया है, आप चाहें तो इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। अन्यथा हमने इसका जो ऑफिशियल रिक्रूटमेंट का जो नोटिफिकेशन है वो हमारा जो ऑफिशियल टेलीग्राम का जो ग्रुप है उसमें डाल दिया है, आप वहाँ से भी ले सकते हैं। और उस ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, आपको इस बंद लिफाफे में दिनांक 28/5/2021 साय चार बजे तक इसमें आवेदन जमा करवाना है, उदयपुर का जो प्राचार्य कार्यालय है वहाँ पे। और इसका जो ये छंटनी करेंगे डॉक्यूमेंट की, वो किस किस को इसमें जो है वाइवा वगैरह रहेगा, तो उसका वो साइट पे अपलोड कर देंगे। 1/6/2021 को साय पाँच बजे तक साइट पे अपलोड कर देंगे। आप वहाँ से भी देख सकते हैं, अपने रोल नंबर, नाम वगैरह वो डाल देंगे, वहाँ से देख आप इसमें आगे की जो है कार्रवाई कर सकते हैं। और आपका जो योग्य अभ्यर्थी है उनका दिनांक 3/6/2021 से है, वो कमेटी के हिसाब से इनका जो है टेस्ट वगैरह होगा। तो अभी बात करते हैं इसमें जो है क्या टेस्ट रहेगा, क्या इनका जो है क्वालिफिकेशन इन्होंने मांगा है। जैसा कि आप देख सकते हैं इन्होंने चिकित्सक निकाली है नंबर एक पे, जिनकी कुल पोस्टें सत्रह, सेवनटीन पोस्टें इनका। इनका जो रेमुनरेशन है प्रति माह है, जो मानदेय है वो पचास हज़ार एक सौ साठ रुपये।
और इनका जो साक्षात्कार का समय है वह तीन छः दो हज़ार इक्कीस से लेके चार छः दो हज़ार इक्कीस तक, जो प्रशासनिक भवन है उदयपुर का, जो मेडिकल कॉलेज का, वहाँ इनका जो है रहेगा साक्षात्कार का स्थान, और यह केवल चिकित्सक के लिए। अब बात करते हैं नर्सिंग श्रेणी द्वितीय की, तो इनके जो पोस्टें हैं 68 पोस्टें हैं। आप रेमुनरेशन देख सकते हैं सेवेंटी नाइन हंड्रेड रुपीज़, यानी सात हज़ार नौ सौ रुपये। और इनका जो साक्षात्कार का समय है वो आप यहाँ देख सकते हैं, इन्होंने दिया है। इनका जो साक्षात्कार साक्षात्कार का जो स्थान है कॉलेज ऑफ नर्सिंग का जो है इनका रहेगा। वैसे ही इन्होंने सहायक रेडियोग्राफर के लिए इनका जो है इकतीस पोस्टें इन्होंने दी है। मानदेय जो प्रति माह इनका रहेगा सात हज़ार पाँच सौ रुपये रहेगा। और इनका जो साक्षात्कार का स्थान है वह लेक्चर थिएटर वन में रहेगा। और इनका जो साक्षात्कार का समय दिनांक है तीन छः दो हज़ार इक्कीस से लेके चार छः दो हज़ार इक्कीस तक रहेगा। अब बात करते हैं लैब टेक्नीशियन। लैब टेक्नीशियन की इनकी जो पोस्टें हैं 162 है, यानी एक सौ बासठ पोस्टें, और इनका प्रति माह जो मानदेय है सात हज़ार पाँच सौ रुपये रहेगा। और साक्षात्कार का स्थान व इनका जो समय है तीन छः दो हज़ार इक्कीस से चलेगा सात छः दो हज़ार इक्कीस तक इनका न्यू लेक्चर थिएटर उदयपुर में चलेगा। अब बात करते हैं नंबर फोर पे डायलिसिस टेक्नीशियन की। तो इनकी जो पोस्टें हैं सिक्स पोस्टें इन्होंने दे रखी हैं छः, जिनका प्रति माह मानदेय सात हज़ार पाँच सौ रुपये रहेगा। और इनका साक्षात्कार का समय तीन छः दो हज़ार इक्कीस से लेके चार छः दो हज़ार इक्कीस प्रशासनिक भवन उदयपुर में इनका रहेगा। यह भर्ती यूट्यूब के आधार पे होगा, यानी अर्जेंट टेम्परेरी बेस। और यह वित्त वर्ष 2021-22 का जो है नोटिफिकेशन है। अब नीचे दे रखा है उपरोक्त उपरोक्त भर्ती से संबंधित विवरण रनाटे मेडिकल कॉलेज उदयपुर की वेबसाइट पर देखा जा सकता है। इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके बारे में हम आपको बता देंगे वीडियो के अंत तक। बाकी आप देख सकते हैं आयु सीमा राज्य सरकार के नियमानुसार होगी। अब बात करते हैं इनका जो क्वालिफिकेशन है, जैसे नर्स ग्रेड सेकंड, तो इनमें आपको senior secondary with GNM nurse courses in equality, आपको जो जीएनएम का कोर्स होना चाहिए उसी के आधार पर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब असिस्टेंट रेडियोग्राफर, इसमें भी आपका senior secondary in science with biology या आपका जो मैथमेटिक्स है इक्विवेलेंट इसके अकॉर्डिंग जो है आपका उसके आधार पर आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और आपका जो रेडियोग्राफी का जो कोर्स होता है या जो डिप्लोमा होता है वो आपके पास होना चाहिए।
अब लैब टेक्नीशियन, इसके अंदर senior secondary in science with other biologics, आपके अगर सीनियर सेकेंडरी में बायोलॉजी, साइंस, मैथमेटिक्स है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब बात करते हैं डायलिसिस टेक्नीशियन की, तो इसके अंदर आप जैसे इसमें देख सकते हैं twelfth science and diploma degree in dialysis, इसके लिए भी आपके पास जो है डिप्लोमा होना चाहिए इसका, तभी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अभी इसकी जो भर्ती है प्रक्रिया, इसकी भर्ती की जो चयन प्रक्रिया है या उसके जो आवश्यक जो निर्देश हैं उस पर बात करते हैं। जैसे नंबर एक पे इन्होंने देखा है, चयन सूची में स्थानीय अभ्यर्थियों को चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। यहाँ के जो लोकेलिटी जहाँ के जो विद्यार्थी होंगे या स्थानीय जो होंगे उनको पहले प्राथमिकता दी जाएगी। बाकी आप राजस्थान कहीं से भी हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब जैसे नंबर दो पे इन्होंने दे रखा है, जो चिकित्सक, नर्सिंग कर्मी, पैरामेडिकल स्टाफ पूर्व में कोविड नाइन्टीन में कार्य कर चुके हैं उनको चयन सूची में प्राथमिकता दी जाएगी। जो पहले से कार्य जिन्होंने किया है, जो चिकित्सक के रूप में, नर्सिंग कर्मी के रूप में या पैरामेडिकल स्टाफ या इत्यादि रूप में इन्होंने कार्य किया है, तो इनको पहले प्राथमिकता दी जाएगी विभाग की ओर से। बाकी आयु सीमा में जो छूट है वो भी दी जाएगी, जिनकी वरीयता में या जिनके कास्ट के अकॉर्डिंग जिनको छूट दी जानी चाहिए उनको छूट दी जाएगी। और जो महिला अभ्यर्थियों हैं शहरिया जाति की या आर्थिक पिछड़ा वर्ग की, अन्य पिछड़ा, उनके लिए इन्होंने दस वर्ष की छूट जो है यहाँ दे रखी है, वो दस वर्ष की छूट मिलेगी उनको। पदों में कमी वृद्धि करने का चयन समिति को पूर्ण अधिकार होगा। आपके जो पद हैं फिलहाल इन्होंने 280 प्लस कर रखे हैं, इसमें जो कमी बेसी करनी है वो डिपार्टमेंट कर सकता है, उनको इस चीज़ का पूर्ण अधिकार है। और राज्य सरकार चिकित्सा विभाग द्वारा समय समय पर जारी आदेश लागू होंगे। जो कोरोना काल की परिस्थितियां चल रही है उनको देखते हुए सरकार जो है इनके जो आदेश होते हैं वो लागू कर सकती हैं और आपको इनको मानना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, इन्होंने जो है विभाग ने पहले ही ये शर्तें रख दी है, आप अगर इन शर्तों को मानते हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। चयन प्रक्रिया में अंतिम निर्णय चयन समिति का होगा। जो विभाग ने समिति बन, समिति का गठन किया है, जो चयन प्रक्रिया में बैठेगी, उनको पूरा अधिकार होगा और अंतिम निर्णय वही लेंगे कि कौन इसमें सेलेक्ट है और कौन नहीं है। अब बात करते हैं साक्षात्कार में उपस्थित होने वाले अभ्यर्थी कोरोना गाइडलाइन की पूर्ण पालना सुनिश्चित करेंगे। फिलहाल ये कोरोना महामारी चल रही है तो आप इसकी जो गाइडलाइन है उनको पूर्ण करते हुए आप इस चयन प्रक्रिया में भाग लेंगे। जैसे आप मास्क का, सैनिटाइजर का यूज करेंगे वहाँ जाते समय, और बाकी जो महत्वपूर्ण बातें होती है अभ्यर्थियों के लिए कोरोना गाइडलाइन को लेकर आप उनका पालन करेंगे। और इसमें विभाग ने पूरी चीज़ें दे रखी है, आप गुटखा, धूम्रपान वगैरह इत्यादि नहीं करेंगे। और अगर आपका आपराधिक प्रकरण दर्ज है तो आप इसमें कार्य ग्रहण नहीं कर सकते। अगर आपका चरित्र सही है तो ही आप इसमें जो है भागीदारी ले सकते हैं। बाकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आप हमारे इस टेलीग्राम ग्रुप में भी जाके चेक कर सकते हैं। बाकी हमने इन चीज़ों को जो विभाग ने दी है ऑफिशियल नोटिफिकेशन से हमने आपको रूबरू करवा दी है। बाकी विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आप इसका जो है जानकारी ले सकते हैं इसके बारे में।